Hello dear friends, मैं सुमन और स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल Aapki Saheli suman में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे इस पीरियड साइकिल में आपको ऐसा क्या करना है, ऐसे कौन से काम करने हैं आपको जिससे कि आपका अगला पीरियड आए ही ना और आप कंसीव कर लें। जो महिलाएं गर्भ धारण के लिए ट्राई कर रही होती हैं, जैसे ही उनके पीरियड की डेट नज़दीक आती है तो उनको बहुत ज़्यादा चिंता हो जाती है कि इस महीने उनके पीरियड्स ना आए और गर्भ ठहर जाए। लेकिन अनफॉर्चुनेटली होता क्या है कि जैसे ही उनके पीरियड्स की डेट एक से दो दिन गुजरती है उसके बाद पीरियड्स आ जाते हैं और आप बहुत ज़्यादा हताश हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा निराश हो जाते हैं कि इस महीने भी हमने Pregnancy के लिए ट्राई किया था बट Pregnancy नहीं हो पाई। तो आज के इस वीडियो में पांच ऐसी टिप बताने वाले हैं हम इस पीरियड में ऐसे आपको कौन से पांच काम करने हैं जिससे अगला पीरियड आपका आए ही ना और आप प्रेग्नेंट हो जाएं। तो चलिए बिना देरी के वीडियो शुरू कर लेते हैं। वीडियो अगर आप लोगों को यूजफुल लग रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा। तो पहला काम जो आपको करना है वो ये है कि आपको ओवुलेशन डेज के अंदर रिलेशन बनाना है। अब बहुत सी महिलाओं के लिए ये कंफ्यूजिंग होता है कि उनका ओवुलेशन डे कब होगा, क्योंकि बहुत सारी महिलाओं को अपना ओवुलेशन डे नहीं पता होता है, उन्हें अपना ओवुलेशन डे कैलकुलेट ही नहीं करना आता है। तो आपको इस कंफ्यूजन से बचने के लिए एक आसान सा तरीका मैं आपको यहाँ पे बता देती हूँ कि जिस दिन आपके पीरियड्स आए थे, जो आपके पीरियड्स का पहला दिन था, आपको वहाँ से आगे काउंट करना है दस तक, तो ये आपके पीरियड साइकिल का दसवां दिन बन जाएगा। तो आपके पीरियड साइकिल के दसवें दिन से लेकर बीसवें दिन तक इन दस दिनों में अपने पार्टनर, अपने हस्बैंड के साथ में रेगुलर रिलेशन बनाना है। अगर आप ओवुलेशन पीरियड में रिलेशन बनाते हैं तो मैक्सिमम चांस होते हैं गर्भ धारण करने के। अब दूसरा इंपॉर्टेंट काम जो आपको करना है वो ये है कि जैसे ही आप रिलेशन बना लेते हैं, रिलेशन बनाने के बाद आपको कुछ देर के लिए दाईं करवट में लेटना है और कुछ देर के लिए बाईं करवट में लेटना है। इसकी वजह ये है कि महिलाओं में दो ओवरीज होती है, एक लेफ्ट साइड में और एक राइट साइड में। एक महीने लेफ्ट साइड की ओवरी से एग रिलीज होता है और एक महीने राइट साइड की ओवरी से एग रिलीज होता है। चूंकि आपको नहीं पता होता है कि इस महीने आपकी लेफ्ट ओवरी से एग रिलीज हुआ है या फिर राइट ओवरी से, तो आपको करना क्या है, रिलेशन बनाने के बाद कम से कम बीस से पच्चीस मिनट तक दाईं करवट में लेटे रहना है और बीस से पच्चीस मिनट तक आपको बाईं करवट में लेटे रहना है, क्योंकि एग आपके अंदर किसी भी साइड से रिलीज हुआ है, दाईं या बाईं साइड से एग रिलीज होने के बाद ओवरी से फैलोपियन ट्यूब के अंदर आ जाता है और वहीं पर स्टिक करता है। फिर आपके हस्बैंड के स्पर्म को वहां तक पहुंचना होता है राइट फैलोपियन ट्यूब में या लेफ्ट फैलोपियन ट्यूब में, जहां पर एग पड़ा है और एग को स्पर्म से फर्टिलाइज करना है। तीसरा इंपॉर्टेंट काम जो आपको करना है वो ये है कि बहुत सारी महिलाओं का ये सवाल होता है, उनकी ये प्रॉब्लम होती है कि रिलेशन बनाने के बाद में सारा जो सीमेन होता है वो बाहर निकल आता है, तो इस कंडीशन में क्या Pregnancy होगी या फिर नहीं होगी, इस कंडीशन में हमें क्या करना चाहिए।
तो इसमें आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि प्रेग्नेंट होने के लिए आपका एग फर्टाइल होना ज़रूरी है और इसके लिए सिर्फ एक शुक्राणु काफ़ी होता है। पुरुषों के सीमन में कई करोड़ शुक्राणु होते हैं, अगर एक बूंद भी अंदर गया तो वह काफ़ी है। जो मोटाइल स्पर्म होते हैं वो आगे की तरफ बढ़ जाते हैं और जो फालतू मटेरियल होता है उसको बाहर निकलना ही होता है। लेकिन फिर भी अगर आपको डर है तो संबंध बनाने के बाद में आप अपने बट के नीचे एक पिलो रख लें और 15 से 20 मिनट तक बेड पर लेटे रहें। दरअसल संबंध के बाद में जो सीमन बाहर निकलता है वो नॉर्मल है, ऐसा ग्रेविटी के कारण होता है, इससे गर्भधारण की संभावना कम नहीं होती है। चौथा जो इम्पोर्टेंट काम आपको करना है, बहुत सी महिलाओं का ये सवाल होता है कि जब वो Pregnancy ke liye ट्राई कर रही होती है तो रिलेशन बनाने के बाद में क्या वो वॉशरूम यूज़ कर सकती हैं, वॉशरूम के लिए जा सकती हैं या फिर नहीं जा सकती हैं। तो इसमें भी जिन कपल में जब Pregnancy किन्हीं कारणों से लेट होने लगती है तो डॉक्टर उनको यही एडवाइस देते हैं कि रिलेशन के बाद कम से कम 25 से 30 मिनट तक बेड पे लेटे रहना चाहिए। पांचवा जो काम आपको करना है वो ये है कि फोलिक एसिड लेना शुरू कर दें। आप Pregnancy ke liye ट्राई कर रही हैं तो फोलिक एसिड बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये गर्भस्थ शिशु के बनने और विकसित होने में हेल्पफुल है। फोलिक एसिड मल्टीविटामिन्स एक सप्लीमेंट है जो लेना आप स्टार्ट कर दें। आप चाहे तो इसमें प्राकृतिक चीज़ों को भी अपने आहार में शामिल कर सकते हैं, जैसे कि बी विटामिन से भरपूर फल जैसे कि चुकंदर, केला, संतरा, हरी पत्तेदार सब्जियां जैसे कि पालक, ब्रोकली का रेगुलर रूप से आप सेवन कर सकते हैं। तो अगर आपके अंदर कोई फर्टिलिटी प्रॉब्लम नहीं है, आपके हार्मोन इम्बैलेंस नहीं है, आपके हस्बैंड की रिपोर्ट भी ठीक है, स्पर्म का काउंट, मोटिलिटी भी ठीक है, तो आप इन पांचों टिप्स को अच्छे से अगर फॉलो करती हैं तो बहुत जल्द आप Pregnancy कंसीव कर लेंगी। सो फ्रेंड्स, आई होपफुली मेरा आज का वीडियो आप लोगों के लिए यूजफुल रहेगा। मिलते हो नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।